नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। हम आ चुके हैं देश और दुनिया की एक और नई खबर के साथ। अगर आप डिफेंस, मिलिट्री, फॉरेन पॉलिसी और फाइनेंस से जुड़ी हुई खबरों में इंटरेस्टेड है तो हम लाएंगे आपके लिए हर रोज एक नई खबर। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले छह महीनों के भीतर इंटरनेट डेटा के प्राइस में हो सकता है इजाफा। छह महीनों के भीतर छह रुपये से लेकर सौ रुपये तक हो सकता है वन जीबी डेटा का प्राइस। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। वन जीबी डेटा के लिए ग्राहकों से सौ रुपये लेना चाहती है एयरटेल कंपनी। कंपनी के चेयरमैन सुनील मित्तल ने इसकी वजह भी बताई है। 2015 के बाद प्रति जीबी डेटा की कीमतें लगातार घट रही है। 2014 में वन जीबी डेटा की कीमत लगभग दो सौ अड़सठ रुपये थी, जो 2020 में सिर्फ छह रुपये रह गई है। एयरटेल के चेयरमैन सुनील मित्तल के बयान को सुनकर एयरटेल यूजर्स को लग सकता है झटका। भारतीय एंटरप्राइज के बुक लॉन्चिंग इवेंट में सुनील मित्तल ने कहा कि कम कीमत पर इंटरनेट उपलब्ध कराना दूरसंचार उद्योग के लिए लंबे समय तक व्यवहारिक नहीं है, इसलिए एयरटेल अगले छह महीने के अंदर इंटरनेट डेटा के प्राइस लगभग दोगुने करने पर विचार कर रही है। अगर सबसे सस्ते इंटरनेट डेटा वाले पांच देशों की बात की जाए तो उसमें पहले स्थान पर है भारत, जहां पर प्रति जीबी डेटा की कीमत लगभग छह रुपये पचहत्तर पैसे है। दूसरे स्थान पर है इजरायल, जहां पर प्रति जीबी डेटा की कीमत आठ रुपये चौबीस पैसे है। तीसरे स्थान पर है किर्गिस्तान, जहां पर प्रति जीबी डेटा की कीमत पंद्रह रुपये चौहत्तर पैसे है। चौथे स्थान पर है इटली, जहां पर प्रति जीबी डेटा की कीमत बत्तीस रुपये है। पांचवें स्थान पर है यूक्रेन, जहां पर प्रति जीबी डेटा की कीमत चौंतीस रुपये चालीस पैसे है। अगर पांच सबसे महंगे इंटरनेट डेटा वाले देशों की बात की जाए तो इसमें सबसे पहले नंबर पर है मालवी, जहां पर प्रति जीबी डेटा की कीमत दो हजार तिरपन रुपये है। इसमें दूसरे स्थान पर है बेनिन, जहां पर वन जीबी डेटा की कीमत लगभग दो हजार उनचालीस रुपये है। इसमें तीसरे स्थान पर है चाड, जहां पर वन जीबी डेटा की कीमत सत्रह सौ अड़तालीस रुपये है। इसमें चौथे स्थान पर है यमन, जहां पर वन जीबी डेटा की कीमत लगभग ग्यारह सौ सतानवे रुपये है। इसमें पांचवें स्थान पर है बोत्सवाना, जहां पर वन जीबी डेटा की कीमत लगभग एक हजार उनचालीस रुपये है। आने वाले वक्त में भारत में इंटरनेट के प्राइस में इजाफा होता है या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिर मिलेंगे देश और दुनिया की एक और नई खबर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।